नमस्कार मेरी विद्यार्थी मित्रो आज मेरा मन है सेरो सायरी, गजल, रुबाईयां ये सब सुनाने का लेकिन मैं अपनी मर्जी से नहीं सुना रही हूँ आपके पठे करम में है तो ये आपको पढ़ना ही है और सेरो सायरी, गजलें किसको पसंद नहीं है बच्चों बहु इसमें है गजल प्रुबाईयां जो की लिखी हुई है आपके परसीद लेखक फिराक गोरकपुरी द्वारा, उनका परसीद शेर है बच्चों, बहुत पहले से उन कदमों की आहट जान लेते हैं, तुझे ए जिंदगी हम दूर से पहचान लेते हैं, वा, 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 क् फिराक गोरकपुरी का, इनका जन्म हुआ था, इनका मूल नाम रगुपती सहाय था, और रामकर्ष्न की कहानियों से, अपनी शिक्षा की शुरुवात की बाद में, इन्होंने अर्भी, भार्शी और अंग्रेजी भी सीख ली, फिर उनिस सुसत्रा में, ये कलेक्टर के प हुए, लेकिन सवतंतरता आंदोलन में इनको हिस्सा लेना था, इसके लिए इस पत से त्याग पतर दे दिया, 1918 में, और फिर आंदोलन में हिस्सा लेने के कारण, इनको 1920 में जेल हो गई थी, इनको गुले नगमा, जो इनकी रचना है, उसके लिए इनको साहित्याकार में प कभी का निधन हो गया तो इनकी रचनाओं में सायरी के छेतर में इन्होंने नए किर्दीमान स्थापित कि इनकी महत्पूर्ण करतिया हैं बुले नग्मा बजवे जिंदगी रंगे साहरी उर्दू गजल गोई और कवे गत्वी सेस्ताओं की बात करें तो उर्दू सायरी साह प्राबादी इलताप उसेन वाली जैसे कुछ सायरियों ने इस परंप्रा को तोड़ा है तो फिराक गोरकपुरी इन में से एक है फिराक ने परंप्रागत भावगोध और सब्द बंडार का उप्योग करते हुए उसे नई भासा और नए विशो से जोड़ा है उनके सामाजि दोनों भारती सेंस्कृति लोग भासा की प्रतिकों से जोड़कर उन्हें अपनी सायरी का नुठा मैल खड़ा किया है इनकी भासा सहली मैंने बताई दी कि उर्दू भासा का इनोंने प्रियोग किया है लाक्षमिक और मौाउरेदार भासा इनोंने बनाई है इनोंने काया कि सेर लिखे नहीं जाते कहे जाते हैं ये एक तरह का संवाद होता है मीर गालिप की तरह फिराग ने भी इस सेली को साधगर आम आदमिया साधान जन से अपनी बात कई है तो रुबाईयां क्या हैं बच्चो कि जो फिराग गोरकपुरी हैं इनकी रुबाईयां उनकी रच्चना गुले नगमा से उद्रत है मतलब गुले नगमा से ली गई है आज जो हम रुबाईयां पढ़ेंगे वो रुबाई उर्दू और फार्शी का एक चंद या लेखन सेली है इसकी पहली दूसरी और चोथी पंग्ती में तुक मिलाया जाता है कौन सी पहली दूसरी और चोथी में और तीसरी पंग्ती स्वतंतर होती है इन रुबाईयों में हिंदी का एक घरेलू रूप दिखता है इन्हें पढ़ने से सूर्दास के वात्सल्य वर्णन की याद आती है क्योंकि मा बेटे का इसमें संबाध है और मा बेटे का जो प्य होता है प्यार होता है उसको कहते हैं वात्सल्य रस तो इसमें वात्सल्य रस दिखाई पड़ता है तो मा और बच्चा किस तरह से एक दूसरे से बात करके खुश होते हैं उचलते हैं बच्चे और खिलखिला कर हंसते हैं वो इनकी रुबाईयों में देखने को मिलता है जो कवी ने वादसल्य का वर्णन किया है मां अपने बच्चे को आंगन में खड़ी होकर अपने हाथों से प्यार से जूला रही है वो से बार-बार हवा में उचालती है जिसके कारण बच्चा बहुत खुछ होता है और खिला कर हसता है वह उसे साप पानी से नलाती है तथा उसक गजल का हम दूसरा वीडियो बनाएंगे तो आपको गजल समझाएंगे ठीक है, आज हम पढ़ रहे हैं, रुबाईया आंगन में लिए चांद के टुकडे को खड़ी हाथों पे जुलाती है उसे गोध भरी तो जो फिराग गोरकपुरी है वो क्या कहता है कि एक मा चांद के टुकडे अर्थात अपने बेटे को अपने घर के आंगन में लिए खड़ी है और वही अपने चांद के टुकड़े को अपने हाथों पर जुलाने लगती है तो चांद का टुकड़ा किसको बताया है उसके बेटे को तो आंगन में मा चांद के टुकड़े को अठाथ अपने बेटे को घर के आंगन में लिए खड़ी है हाथों से जुलाती है उसे गोद भरी और यहीं अपने चांद के टुकड़े को अपने हाथों पर जुलाने लगती है रहर रहकर हवा में जो लोका देती है लोका मतलब हवा का इसमें जुलाने के लिए जो जोका देती है उसको और हवा का जो जोका आता है तो बीच-बीच में वह उसे हवा में उचाल भी देती है उचाल देती है गुंज उठती है खिल खिलाते बच्चे की हसी तो बीच-बीच में हवा के जैसे उसको हवा में उचाल देती है इस प्रिक्रिया में बच्चा खुशो उठता है और खिल खिला कर हसी गुंशती है उसकी हसने लगता। समझ मैं है बच्चो कि आंगन में लिए चांद के टुकडे को बड़ी हाथों पे जुलाती है उसे गोध बड़ी। आंगन में अपने चांद के टुकड़े को लिए खड़ी है और उसे अपने हाथों से जुला रही है चांद के टुकड़े को अपने आथों पर जुला रही है आथों में लेकर हम जुलाते ना बच्चों को हाथ में लेकर दोनों हाथों से पकड़ कर वैसे वह उसको जुला र चलके चलके निर्मल जल से उल्जे हुए केशों में कंगी किस प्यार से देखता है बच्चा मुझ को करके जब गुटनियों में लेके पिनाती कपड़े तो यहां पर क्या करता है सायर कि माँ अपने बच्चों को स्वच जल से नहलाती है नहला के चलके चलके निर्मल जल में तो उसको निर्मल जल में एकदम स्वच पानी में उसको नहलाती है उल्चे हुए केशों में कंगी करती है उसके जो बाल है वो उल्चे हुए है उस बालों में पानी चलक रहा है और उनमें कंगी करती है किस प्यार से देखता है बच्चा मुँखो करके जब गुटनियों में लेके पिनाती कपड़े तो मा क्यों केवल कल की बात है वह अपने गुटनों में लेकर उसको कपड़े पैनाती है और बच्चा बहुती प्रेम से मा का चेहरा निहारता है आगे दिवाली की साम घर पुते और सजे चीनी के खिलों ने जगमगाते लावे तो आगे कवी कहता है सायर जो है फिराग गोरकपुरी वो कहते हैं कि आज दिपावली की साम है दिपावली की साम घर पुते और सजे और घर को पोता गया है और सजाया गया है इस अउसर पर घर एकदम घर पर रंगरोगन किया गया है हम भी करते ही है ना दिवाली के अउसर पर हमारे घर में कलर करते हैं वैसे ही कभी कहते हैं कि दिवाली के अउसर पर घर को सजाय गया है रंगरोगन किया गया है चीनी के खिलोने जगमगाते लावे तो घरों में मिठाई के नाम पर चीनी के बने खिलोने आते हैं और वो रूपवती मुखड़े पे एक नम दमक बच्चे के घरोंदे में जलाती है दिये तो मा के सुन्दर मुव पर हल्की सी चमक सी आ जाती है और वह बच्चे के छोटे से घर में दिया जलाती है वहां रूपवती मुखड़े पर, मतलब रूपवती मुखड़ा किसका? उसकी मा का. तो उस मुखड़े पर चमक आ जाती है एकदम से, और बच्चे के घरोंदे में जला ती है और बच्चा का छोटे से बालक तो है चानद में ललचाया है, दरपन उसे देखर कह रही मा, देख आएने में चानद उतर आया हैו। वो उन टुनक टुनक कली खेल रहा हैं, और बालक तो है चानद में ललचाया है। बालक का मन है वो चांद के लिए ललचा रहा है और चांद की जिद लगा कर बैठ गया है उसे आकास का चांद चाहिए और दरपन उसे दे कर कह रही मा देख हाईने में चांद उतराया है तो उसका मन उस चांद पर ललचा गया है तो मा क्या करती है उसे दरपन में चांद दि इस तरह वह अपने बच्चे की जिदे पूरी करती है, तो बच्चे तो बच्चे होते हैं, तो बच्चों को जब तक हम मा मनाती नहीं है, कोई भी तरह से उनकी संतुष्टी नहीं करती है, तब तक बच्चे अपनी जिदे पर रहते हैं, लेकिन मा मा होती है, वह कैसे भी करक कि रक्ष्य बंदन कि सुबै आनंद वर मिठास की सोगात रक्ष्य बंदन की सुबै रस की पूतली तो अलकी बादलों की घटा भी चाही हुई है क्योंकि रक्षा बंदन स्रावन माइने में आती है और उस समय बारिस होती रहती है बिजली की तरह चमक रहे हैं लच्छे तो इन बादलों में बिजली चमक रही है और इसी तरह राखी के लच्छे भी बिजली की तरह चमक रहे है भाई की है बांदती चमकती राखी और बेन अपने भाई की कलाई पर इन चमक के लिए राख्यों को बांदती है तो बिजली की तरह जिस तरह से आस्मान में बिजली चमकती है काली घटाओं के बीच वैसे ही राक्यों के लच्छे भी बिजली की तरह चमक रहे हैं तो फिराग गोरगपुरी ने जो गजल लिखी है उनमें वो बताते हैं कि उन पर भी मीर की गजलों का प्रभाव है चलिए देखते हैं रुबाईयों की तरह फिराग की गजले में भी हिंदी समाज और उर्दू सायरी की परंपरा भरपूर है इस गजल में दर्थ और पीड़ा के साथ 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 सायर की ठसक भी अंतर निहित है इसका सार इस तरह है गजल के माद्यम से सायर कहता है कि लोगों ने हमेशा उस पर कटाक्स किये हैं उसके बारे में बुरी बुरी बाते कहीं हैं साथ ही उसकी किस्मत ने भी उसका साथ नहीं दिया तो उसे अपनी प्रेमिका की याद आ जाती है और अंतिम शेयर में शायर कहते हैं कि वह यह स्विकार करता है कि उसकी गजलों पर मेर की गजलों का प्रभाव है चलिए एक एक गजल को ध्यान पुरोग पड़ेंगे और उसके सरल अर्थ के साथ हम उसको समझेंगे रुबाईया हम पड़ चुके हैं आज है हमारे लिए गजल जो कि आपके क्लास 12 थारो में चिप्र नमबर 9 में है पहली गजल है नीरस गुंचे पंखुडियों की नाजुग गिरया खोले हैं या उठ जाने को रंगो भू गुलसन में पर तोले हैं तो यहां पर परकार्था ह गिरया मतलब गांट पंखुडिया मतलब जो कोमल पंखुडिया होती हैं कोई भी कली की वो तो यह सब यहां पर सायर क्या कहना चाहते हैं कि बसंत्री तुमें नीरस गुंचे पंखुडियों की तो रस से भरी हुई नए रस से भरी हुई कलिया नाजुग गिरये खोले हैं कलियों की कॉमल पंखुडियां गांठे खोल रही हैं कब वसंत्री तुमें और वे धीरे-धीरे फूल बनना चाती हैं मतलब फूल बनने के लिए कोशिस कर रही हैं फूल बनने के लिए अग्रसर हैं या उड़ जाने को रंगो बू गुलसन में पर तोले हैं उनको देखकर क् सुगंद रंगो बू रंग और बू मतलब सुगंद डोनों आकास में उड़ जाने के लिए पर तोले हैं पंख फड़ फड़ा रहे हैं दूसरे सब्दों में बाग में कलियां खिलते ही चारों तरफ सुगंद फैल जाती हैं तो कभी क्या खते हैं कि बसंत्री तुमें नए अगली गजल है तारे आंखे जपकावे हैं जरा जरा सोवे हैं तो रात्री ढल रही होती है और तो ऐसा लगता है कि तारे भी सो रहे हैं टिम टिम करते हैं तो ऐसा लगता है कि उनकी टिम टिमार्ट देखकर कि वह सो रहे हैं आखे जपका रहे हैं जरा जरा सोवे हैं तो श्रिष्टी का प्रकृति का कण कण उस समय सोया हुआ नजर आता है कि संपून श्रिष्टी का कण कण सो रहा है और तारे भी ऐसे लग रहे हैं जैसे आखे पहते हैंजब रहे हैं दो कि अपने की हुआ कुछ दूप कर रहे हैं। तुम्हें सुनो यारो तो साहर कहते है मित्रो जए तुम्हें हुए My zumam कुस्मत हो हमारी दोनों को एक काम मिला किस्मत हमको रोलेवे हैं हम किस्मत को रोले हैं बचो गजल को गजल की तरह ही पढ़ना चाहिए सायरी को सायरी की तरह ही पढ़ना चाहिए दोय को दोय की तरह ही पढ़ना चाहिए और छंद अलंकार को उनकी तरह ही पढ़ना चाहिए तबी तो कावे में रस की अनुभूति होती है तो अगर कावे में रस नहीं है तो वो कावे एक तम फिका लगता है तो गजलों को गजलों की तरह पढ़िए बहुत आन्न दाता है चलिए फिर से देखते हैं हम हूं या किसमत हूं हमारी कि दोनों को एक ही काम मिला, किस्मत हमको रोले वे हैं, हम किस्मत को रोले हैं, तो इसकी व्यक्षा इस तरह से करते हैं साहर, कि संसार में मेरी किस्मत और मैं खुद दोनों एक जैसे ही हैं, हम दोनों एक ही काम करते हैं, क्या काम करते हैं, जब कर्ष्ट आता है, अभाव आता है तो मैं किस्मत को दोस्त देता हूं और किस्मत मुझे दोस्त देती है मेरी तरफ देख कर रोती है क्योंकि मैं एक एक दम हीन करम निश्ट हूं मतलब मैं आलसी हूं नकारा हूं इसके लिए किस्मत मेरे लिए रोती है और मेरे अभाओं में मैं किस्मत को रोता हूं तो हम द शोच के मेरा पर्दा खोले हैं ऑपने परदा को यह की जो अपको बदपनाम करते हैं कोई भी इनसान तो आप यह सोचो कम से कम सामने बदचेना शोचना चाहिए की वो आपका खोल रहे हैं या खुद बदधनामी करके मतलब घंदध कारी वो कर रहे हैं नीच कारी वो कर रहे हैं तो वो खुद अपना पर्दा खोल रहे हैं गंदा कारी करने वाला कौन है बदनाम करने वाला कौन है जो आपका पर्दा खोल रहा है तो बदनाम तो वो है ना गलत वो है आप नहीं है कम से कम उसको यह सोचना चाहिए कि दूसरो का बूरा कौन कर रहा है बूरा वो कर रहा है इसलिए वो गलत है आप नहीं हो तो देखते हैं कि सायर क्या करता है सायर करता है कि संसार में कुछ लोग उसे बदनाम करना चाहते हैं ऐसे निंदकों के लिए कवी कामना करता है कि वे केवल ये बात समझ सके कि मेरी जो बुराई संसार के सामने लाना अच्छा कारिय नहीं होता है तो ये एक निंदक कारिय है इसके लिए उसे ये सोचना चाहिए कि मेरी कम्या अगर वो उजागर कर रहा है तो गलत काम वह कर रहा है मेरा परदा खोलने की बजाए अपना ही परदा खोल रहा है जो मुझे को बदनाम करे हैं, कास वे इतना सोच सके, मेरा परदा खोले है या अपना परदा खोले है, कितनी अच्छी गजल है, चलिए आगे बढ़ते हैं, ये कीमत भी अदा करें, हम बदरुस्ती ए होसो हवास, तेरा सोधा करने वाले दिवाना भी हो ली है, तो कभी क्या क हवास के साथ, तुमारे प्रेम की पूरी कीमत अदा कर रहे हैं, हम तुमारे प्रेम का सोधा करने वाले हैं, तेरा सोधा करने वाले दिवाना भी हो ली हैं, तो हम तेरे दिवाने बनने को तयार हैं, तेरे प्रेम का सोधा करने को भी तयार हैं, और हम पूरे होसो हवास में तुमारे प्रेम के लिए पूरी कीमत अदा करना चाहते हैं तो कभी कहता है कि जो प्रेमी है वो समाज की नजरों में पागल होता है क्योंकि उसको कुछ भी दिखाई नहीं देता अपने प्रेमी के अलावा तो वो कहते हैं कि मतलब जो प्रेमी होता उसको समाज पागल ही समझता है लेकिन ऐसा नहीं होता क्योंकि वो पूरी सिद्दत से जब वो किसी से प्रेम करता है तो वो है पूरी सिद्दत से ही करता है समाज की उसको परवा नहीं होती तेरे गम का पासे अदब है, कुछ दुनिया का ख्याल भी है, सबसे छिपा के दर्द के मारे चुपके चुपके रोले हैं तो कभी कहता है कि अपनी प्रेमिका के लिए कि मुझे तुम्हारे गम का पूरा ख्याल है लेकिन साथ साथ मुझे संसार का भी ध्यान रखना पड़ता है सबसे छिपा के दर्द के मारे चुपके चुपके रोले हैं यदि हर चग तुमारे लिए दुख के सब के सामने गाता फिरू तो दुनिया हमारे प्रेम को बद्धनाम कर देगी मतलब अगर मैं तुम्हारे और मेरे प्यार के चर्चे दुनिया के सामने रो रो कर गाता रहूँगा तो दुनिया हमें बद्धनाम कर देगी इसके लिए मैं क्या करता हूँ इस पीडिया को अपने ही दे में छिपा लेता हूँ और चुपचाप अकेले में ही रो लेता हूं सबसे छिपा के दर्द के मारे चुपके चुपके रो ले हैं तो ये है कि प्रेमी अपने दुख को संसार के सामने परकट नहीं करते और दुख तो होता है प्रेमिका के लिए प्रेमिका को समझाते हैं कि दुख तो मुझे बहुत है, लेकिन इस संसार का भी खयाल है, संसार के सामने में अपना दुख परकट इसलिए नहीं कर सकता है, क्योंकि वो हमारे प्यार को बद्धनाम कर देंगे, इसके लिए मैं अकेले ही अपने हिर्दे में ये पीडा छुपा कर चुपके-चुपके रो लेता हूं, समझ में आ रहा होगा बच्चों, चले आगे बढ़ते हैं, फित्रत का कायम है तवाजून, आलमे हुसनों इसक में भी उसको उतना ही पाते हैं, खुद को जितना खोले हैं, इसमें कभी क्या कहता है, कि प्रेम और संद्रिय के संसार में संतूलन कायम है, इस हम उतना ही प्रेम पा सकते हैं, जितना हम स्वें को खोते हैं, दूसरे सब्दों में प्रेम में पहले स्वें को मिटाना होता है, जो वेक्ति जितना अधिक समर्पन करता है, वह उतना ही अधिक प्रेम पाता है, फित्रत का कायम है, कि ये संसार का नियम है, ये संतूलन है, तुआजुन आलमे हुसनो इस्क में भी, कि मतलब सुन्दर्ता और प्रेम में ये संतूलन काइम रहना चाहिए, उसको उतना ही पाते हैं, हम किसी को उतना ही अधिक पाएंगे, जितना हम उसके लिए समर्पित होंगे, जितना हम किसी पर विश्वास करेंगे, जितना हम किसी के लिए अपने आपको त्याग करेंगे, तज करेंगे, उतना ही सामने वाले का प्यार हमें मिलेगा, तो ये कभी ने बहुत अच्छी बात कहीं है, सायर ने, जो विक्ति जितना अधिक समर्पन करता है, वह उतना ही जाओ किताबों से इतना प्यार करो कि किताबे आपसे प्यार करने लगेंगी आप मतलब इतने कर्तवे निष्ट बन जाओ कि आपको शिरफ अपनी किताबें ही दिखे आपको अपनी पड़ाई ही दिखे आपको ये लक्षे ही दिखे दूसरा कुछ दिखे ही नहीं तो आपको अपनी मंजिल खुद बखुद मिल जाएगी, तो ये प्रकर्ति का नियम है, ये सब के लिए लागू होता है, कारी हर चेतर में, आबो ताब अश्वार न पूछो, तुम भी आँखे रखो हो, ये जगमक बैतों की दमक है या हम होती रोले हैं, तक अभी क्या कहता है, कि तु और ध्यान से देखना चाहिए, कि ये जगमक बैतों की दमक है, तो ये बैतों मतलब आशू, तो ये जो जगमक है, ये सेरों में जो चमक है, ये मेरे आशू की देन है, दूसरे सब्दों में कभी क्या कहते हैं, कि मैंने इसमें अपनी पीड़ा काववे के माद्यम से दर्स तुम भी आँखे खोड़ो, ध्यान से पढ़ो, ऐसा नहीं है कि जो चमक दमक दिखाई देती है, उस पर आप फिदा मत हो, पहले ये देखना चाहिए, कि उसमें मेरी पीड़ा चुपी हुई है, दर्द उबरकर उसमें आया है, इसलिए ये चमक दमक आपको दिखाई देत आप वो ताब असवार न पूछो, तुम भी आँखे रखो, तो मेरी शायरी में जो चमक दमक है, उस पर फिदा मत हो, तुमें अपनी आँखी खुली रखने चाहिए, तुम भी आँखे रखो, ये जगमक बेतों की दमक है, तो ये जगमक जो शेरों की चमक है, यहां हम मो मोती रोले मोती यहां पर किसको कायोगा है कि आँखों के जो आशू होते हैं वह आशू की देन है यह मेरे दर्द की देन है चलिए आगे बढ़ते हैं ऐसे में तु याद आए अंजूमने महें में रिंदो को रात गए गर्दू पे फरिष्टे बाबे गुना जग खोले हैं क कि ऐसे तु याद आए अंजूमने में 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 रिंदो को कि मतलब जिस तरह से सरावियों को सराव याद आती है सराव की मैफिल में वैसे ही जब वियोग है तुमारे लिए मेरे और तुमारा तो उस वियोग में तुम मुझे वैसे याद आती हो जैसे सरावियों को सराव य बाबे गुना जग खोले हैं आकास में संसार के पापों का अध्याई खोलते हैं तथा जैसे आधी रात के समय देवदूत आकास में संसार के पापों का अध्याई खोलते हैं वैसे ही वियोग के समय दुख के समय तुम मुझे याद आती हो जिस तरह से सरावियों को सराव या तुम मुझे याद आगत्ति हो अचानक से सद्के फिराक एजात सुखन के कैसे उडाली ये आवाज इन गजलों के परदों में तो मीर की गजले बोले हैं міflart अक्षि अंतिम गजल कि सद्के फिराकแตė इजाज सुखन के फिराक कहते हैं कि उसकी गजलों पर लोग मुगद होकर कहते हैं कि फिराक तुमने इतनी अच्छी सायरी कहां से सीखली सद्ध के फिराक एजाज सुखन के कैसे उडाली ये आवाज कि फिराक ये ऐसी सुख देने वाली सायरियां तुमने कहां से सीखली तो इन गजलों के पर्दों में तो मेर की गजले बोले हैं तो मैं सबको कहना चाहता हूँ कि इन गजलों के सब्दों में तो मेर कवी की गजलों की समानता दिखाई पड़ता है पड़ती है भाव यह है कि कवी की सायरी प्रसिद कवी मेर के समान उतकरिष्ट है तो कभी आपने मीर के अगर गजले नहीं पड़ी हैं तो उनको भी देखेगा और यहां कभी भी ये मानते हैं कि मेरी गजलों पर मीर जो प्रसिद कभी सायर है उनकी गजलों का प्रभाव है चलिए आज हम इन दोनों के ही मैतोकून पर्षन उत्रों पर चर्चा करने वाले हैं पहला पर्षन है सायर राखी के लच्छे को बिजली की चमक की तरह कहकर क्या भाव व्यंजित करना चाता है उत्तर है सायर राखी के लच्चे को बिजली की चमक की तरह कहे कर ये भाव वेंजित करना चाता है कि रक्षा बंदन साउन के महीने में आता है इस समय आकास में गटाएं चाही होती है तथा उनमें बिजली भी चमकती है राखी के लच्चे बिजली कोंदनी की तरह चमकते है बिजली की चमक सत्य को उदगाडित करती है ततराखी के लच्छे रिष्टों की पवितरता को व्यक्त करते हैं गटा का जो समंध बिजली से है वही समंध भाई का बहन से है पहुत ही अच्छा पर्षन है बच्छो पर्षन नमर दो खुद का पर्दा खोलने से क्या आसे है उत्तर है पर्दा खोलने से आसे है अपने बारे में बताना ये दिकोई व्यक्ति किसी दूसरी की निंदा करता है या बुराई करता है तो वसमें की बुराई कर रहा है, इसलिए सायर ने कहा कि मेरा परदा खोलने वाले अपना परदा खोल रहे है, पर्श नमर तीन, बच्चे की खुशी सबसे ज़्यादा कब पुंजी है, जब मा अपने बच्चे को उचाल उचाल कर प्यार करती है, तो बच्चे की हसी सबसे खिल खिलाट होती है किस्मत हम को रोले हैं हम किस्मत को रोले हैं इस पंक्ति में सायर की किस्मत के साथ तनातनी का रिस्ता अभिवेक्ट हुआ है चर्चा कीजिए इसका उत्तर इस प्रकार है बच्चो कभी अपने भागे से कभी संतुष नहीं रहा किस्मत ने कभी उसका प्रस्ट नमबर फाइफ टीपनी करें गोधी के चांद और गगन के चांद का रिष्टा दूसरा है सावन की घटाएं वरक्षय बंदन का पर्व तो गोधी के चांद से आसे हैं बच्चा और गगन के चांद से आसे आस्मान में निकलने वाला चांद इन दोनों में गहरा और नजदी की रिष्टा है दोनों में कई समानताए हैं आस्थरी ये है कि गोदी का चांद गोदी का चांद मतलब बच्चा गोदी का चांद गगन के चांद को पकड़ने के लिए उतावला रहता है तबी तो सूर्दास को कहना पड़ा मैया मैं तो चंद्रे खिलोना ले हूँ मतलब बच्चा जो होता है वो चांद के लिए मचलता है कि मुझे चांद चाहिए तो बच्चा जो है वो गोदी का चांद है और एक है आसमान का चांद तो वो चांद को लेने के लिए बच्चा मचलता है, जिद करता है कि मुझे चांद चाहिए और उसकी मा क्या करती है, दरपन में चांद को दिखा कर उसको चुप कराती है, दूसरी टीपनी क्या करनी है, सावन की गटाएं वर रक्षा बंदन का परुएं, तो रक्षा बंदन सावन की काली-काली गटाएं भाई को संदेश देती हैं कि तेरी भहन तुझे याद कर रही है, ये दि तु इस पवितर तोहार पर नहीं गया तो उसके आखों में मेरी तरही बुंदे टपकने लगेंगी परसन नमर 6, मा बच्चे को किस परकार तयार करती है? उत्तर है, मा बच्चे को छलगती हुए निर्मल और स्वच पानी से निलाती है, उसके बालों में प्यार से कंगी करती है, उसे कपड़े पहनाती है, ये सारे कारिये देखकर बच्चा बहुत खुश होता है, वठंडे प चांद को पकड़ने की जिद करता है, वए मा से कहता है कि मुझे यही वस्तु चाहिए, चांद को देखते ही उसका मन लालत से भर जाता है, क्या सायर भाग्यवादी है? सायर बिल्कुल भी भाग्यवादी नहीं है, क्योंकि वो तो बोलता है न, कि किसमत को मैं रोता हूँ और किसमत मुझे रोती है, उसे अपने भाग्यवादी नहीं है, वह तो कहता है, मैं और मेरी किसमत दोनों बिल्कुल एक जैसे हैं, दोनों मिलकर रोते हैं, वह मुझे पर रोती है, और मैं उस पर रो लेता हूँ, दोनों परस पर वी रोती हैं, इसलिए कह सकते हैं कि सायर कि पीद्र अर्थात आदत है इससे व्यक्ति को कुछ प्राप्न नहीं होता व्यक्ति जितना पाता है उतना ही गभा भी देता है इसलिए इसक में कुछ पा लेना संभव ही नहीं है किसी ने आज तक इस pot हमें कुछ बासा का प्रियोग किया है, खास बात यह है कि इनकी बासा में कठिना ही नहीं है, हाँ कुछ सब्द उल्जाओ पैदा करते हैं, लेकिन विपाठक को कठिन नहीं लगते हैं, बच्चों आपको भी उनकी बासा कठिन नहीं लगी होगी, कुछ सब्द हैं जो कठिन हैं, लेकिन वो सरलता से समझ में आ जाते हैं पर्शनमर 11 गोरकपुरी के अलंकार योजना पर प्रकाश डाले तो फिराक ने कई अलंकारों का सवभाविक प्रयोग किया है इसलिए उनकी रुबाईयों और गजलों में अलंकारों का प्रयोग थोपा हुआ नहीं लगता वे भावं प्रसं के अनुकुल इन में आये हैं साय ने मुख्य रूप से रूपक उपमा अनुकरा संदे पुन्रुक्ति प्रकास अलंकारों का प्रयोग कि यह सबी अलंकार बच्चों मैं एक वीडियो के माद्यम से आपको समझाओंगी कि अलंकारों का काव्य में क्या महत्व है और अलंकार कैसे प्रयोग के जाते हैं अलंकारों की पैचान कैसे करें कौन सा अलंकार इसमें आया है है वो सब मैं एक वीडियो के माद्यम से आपको मिल जाएंगे प परफ्णाबर 12 गौरकपुरी पुर्इचैने हैं विद्धिधन में बछाल करें कि अक्तां में पुचछे हैं उल्डू साथ साइब ने देशे संस्कृत की तो दरश्टी से सब्द साय पूरे के पूरे देशत सब्द है और इन प्रियोग से उनकी रुबाईया और अधिक प्रभावी लगती हैं परसन नमर 13 रक्षा बंदन की सुबह रस की पुतली चाई गटा गगन की हलकी हलकी बिजली की तरह चमक रहे हैं लच्छे भाई के बानती चमकती राखी इस रुबाई का कला सुंदरी इस पश्ट करें तो इसमें भासा सहज सरल परवावी है साय ने उर्दू सब्दों के साथ साथ देशत सब्दों का भी भावानुकूल परियोग किया है और इसमें अनुपरास पुन्रुक् आंगन में लिए चांद के टुकड़े को खड़ी हाथों पर जूलाती है उसे गोद भरी रह रहके हवा में जो लोका देती है गुण्ज उड़ती है खिल खिलाते बच्चे की हसी तो इसका उत्तर है कवी कहता है कि मा अपने चांद जैसे बच्चे को आंगन में लिए खड का में मतलब बार एक सब्दो बार आए तो वह पुनुपती प्रकाल सनलंकार होता है और किसी दूब जीज स्चैनिते वड़्दों का वडने क्या गया है और उर्दू सब्दों का भी मिश्रन क्या गया गया है गय पूरा घर रंग रोगन से पूता हुआ है मा अपने नन्य बेटे को पर्शन रखने के लिए चीनी मिटी के जगमगाते खिलोने लेकर आती है वह बच्चों के घर में भी दिया जलाती है इसी तरह राखी के समया कास में काले काले बादलों के हल्की गटा चाही हुई है छोट अर्थात इसको इस तरह इससे भी पूछा जा सकता है कि फिराख गोरकपुरी की रुबायू में ग्रामिन अंचल के घरेलू रूप की स्वभाविक्ता और सात्विक्ता के अनुठी चितर चितरित हुए है तो संगरीत रुबायू के आदारपर उत्तर इस्पष्ट आया हुआ भी है एकजाम में उत्तर लिखेंगे कि फिराख की रुबायू में ग्रामिन अंचल के घरेलू रूप का स्वभाविक चितरन मिलता है मा अपने सिसु को आगन में लिए खड़ी है वह उसे जुलाती है बच्चे को नलाने का द्रिश से दिल को छुने वाला है द चली वच्चों शुरू करते हैं आज का पहला पर्षण है रुबाया किसकी रचना है फिराख गोरक पूरी फिराख सुलतान पूरी मजरूम सुलतान पूरी एमद पूरी तो सही उत्तर आएगा फिराख गोरक पूरी मा अपने प्यारे बेटे को कहा लिए खड़ी है घर के मंदिर में घर की चक पर घर के आंगन में घर के दुआर पर तो मा अपने प्यारे पेटे को घर के आंगन में लिए खड़ी है बच्चे की हसी से क्या गुंज उठता है आंगन घर संपून वातावरन संपून व्यक्तितु है तो संपून वातावरन बच्चे की हसी से गुंज मां बार बार हवा में क्या उचालती है? मां बार बार बच्चे को हवा में उचालती है. हवा में बच्चे की क्या गूंज रही है? हवा में बच्चे की हैसी गूंज रही है. मां बच्चे को कैसे जल से नहलाती है? मां बच्चे को एकदम निर्मल पवित्र जल से नहलाती है. गरम जल से नहीं, गंगा की जल से भी नहीं, यबुना की जल से भी नहीं, जबकि निर्मल जल से नहलाती है किस परवे पर घर लिपे, पुते, साब, सुत्रे, तथा सजे दजे होते हैं गर में किस से बने सुंदर खिलोने रखे हैं, तो घर में चीनी मिटी के बने खिलोने रखे हुए हैं दिपावली के आउसर पर रूपवती के मुख पर क्या होती है एक ठंडी चमक नहीं, एक सरल चमक नहीं, तो नहीं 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 ही बचो, इसमें पहला उप्षन सही है, एक नरम चमक चलिए, बालक किस पर लल चाया है, बालक चांद पर लल चाया है मा अपने फुत्र को क्या देती है मा अपने फुत्र को खिलोना नहीं देती चांद नहीं देती सितारा भी नहीं देती मा तो अपने फुत्र को दरपन देती है क्योंकि बच्चा बोलता है कि मुझे चांद चाहिए तो मा उसकी सुलब मन इच्छा को पूरी करने के लिए बाल इच्छा को पूरी करने के लिए दरपन हाथ में देती है और दरपन में ही दिखाती है कि देखो ये रहा तुमारा चांद किसके लच्छे चमक रहे हैं राखी के परांदी के दुपटे के आचल के सही उतर है बच्छो राखी के राखी के लच्छे क शांध की जैसे नहीं दर्पढ की दसे नहीं रहेके के लच्छी चमक रहे हैं बिजली जैसे रुबाया में किस बोभ्र का प्रियोग है प्रसाद गोंश गोंश मांध्वायी गीन कोई नहीं कि कावे गुण क्या होते हैं और उसमें कौन-कौन से गुण आते हैं फिर अगला परशन है बच्चो यह है अगला परशन रुबायों में किस चंद का परियोग हुआ है तो रुबायों में रुबाई चंद का परियोग हुआ है रुबायों में किस चली का परियोग हुआ है रुबाईयों में किस रस का प्रयों हुआ यह पुछा गया परशन है और इंपोटेंट है इसमें वाचसले रस क्योंकि मैंने आपको बताया था पिसले वीडियो में कि मा का अपने बच्चे के प्रति जो प्रेम होता है इसने होता है वो वाचसले रस किस रहनी में मान जाता ह गजल किसकी रचना है गजल भी फिराग गोरुकपुरी की रचना है और रुबाईया भी फिराग गोरुकपुरी की रचना है गजल में कवी ने किस रीतू का वनन किया है गजल में कवी ने वसंत रीतू का वनन किया है फूल की कलियां किसे खोल कर खिल उड़ती है तो फूल क कि गहन अंदिकार में प्रकृति का कणकण सोया हुआ है रात्री के गहन अंदिकार में क्या टिम्टी मा रहे हैं जाहिर सी बात है गहन अंदिकार में तारे टिम्टी मा रहे हैं चलिए तारे क्या जबकाते हैं तारे मन तन यादें नहीं नहीं तारे जबकाते हैं आखें कौन कवी को बदनाम करना चाहता है परिवार के लोग रिष्टेदार समाज के लोग देश के लोग कवी किस कीमत को अदा करने की बात कहते है प्रेम की, सिख्षा की भोजन की, कपड़े की कवी प्रेम की कीमत अदा करने की बात कहते है कभी किसको संबोदित करते हैं, मा को, बहन को, भाई को, प्रियत्मा को, कभी प्रियत्मा को संबोदित करते हैं, कभी किसका सोधा करने के लिए कह रहे हैं, घर का, खेत का, प्रियत्मा का, रिष्टों का, तो कभी प्रियत्मा का सोधा करने के लिए कह रहा है, कभी प्रियत्म किस भावना का समान करता है पीड़ा कुछी प्रेम आदर्स तो कभी पीड़ा की भावना का समान करता है कभी को अपनी प्रियत्मा के साथ साथ किसका खयाल है कभी को अपनी प्रियत्मा के साथ साथ दुनिया का भी खयाल है किसका तवाजुन कायम है तो फित्रत का तवाजु काइम है कभी किस की चमक की बात कर रहा है मोती शेरों हीरा तारों कभी शेरों की चमक की बात कर रहा है सराब की महफिल में सराबियों को क्या याद आता है तो सराब की महफिलों में सराबियों को शराब याद आती है रात गए फरीष्टे आकास में संफून संसार का क्या खोलते हैं परशन पूछा गया है और अच्छा परशन है फिर से पूछा जा सकता है तो पाप का अध्याई रात गए फरीष्टे आकास में संफून संसार का पाप का अध्धाय खोलते हैं फिराक किस पर सद्ध के जाता है फिराक सायरी के आवाज पर सद्ध के जाता है कभी अपनी गजलों को किन के प्रती समर्पित करता है कभी अपनी गजलों को मोर की प्रती समर्पित करता है गजल में किस चंद का परियोग किया गया है गजल में गजल चंद का ही परियोग हुआ है फितरत काइम है तवाजुन आलमे होसनो इसक में पंक्ति में कौन शी बासा है तो यहां पर उर्दू और फार्सी बासा का परियोग किया गया है तद्सम परदान बच्चो जो किस सेंस्कृत की बासा उसको कहते हैं तद्व जो अपनी हिंदी की बासा उसको कहते हैं और ब्रिज बासा जो ब्रिज में बोली जाती है उसको कहते हैं और यहां पर जो आपको पता ही है ज्यादा तर जो सेरो सायरी है वो उर्दू बासा में ल खायारवी पंग्ति में भासा कौनसी है तो उर्दू-फारशी है, पूछा जा सकता है, कि कौनसी भासा में गजल और उबायां लिखी गई हैं। उर्दू-फारशी में। सद्ध के फिराग एजाजी सुखन के कैसे उड़ा ली ये आवाज पंक्ती में बासा कौन सी है उर्दू फार्शी है पठीत गजल के अनुसार रात के सनाटे में क्या कर रहे हैं तो कुछ बोल रहे हैं पठीद गजल के नुसार रात में कौन बोल रहे हैं तारे बोल रहे हैं गजल के नुसार आखे कौन जबका रहे हैं तारे जबका रहे हैं फितरत का काईम है तवाजुन यहां तवाजुन का क्या अर्थ है तवाजुन का अर्थ है संतूलन फितरत का काईम है तवाजून, यहां फितरत का अर्थ क्या है, आदत जो कि हम रोजमरा की लाइफ में ही यह सब्द प्रियोग करते रहते हैं, कि उसकी फितरत सही नहीं है, मतलब फितरत का यहां अर्थ है आदत, रात गए उर्दू पे फरीष्टे यहां गर्दू का अर्थ है आकास तारे आखे जबकावे हैं जरा जरा सोई हैं यहां जरा जरा का अर्थ है कनकन रुबाईया कविता में किसके लच्छे चमक रहे हैं राक्य के पहले भी परशन आ चुका है अच्छा परशन है पूच्छा जा सकता है थैंक्यू स्टुडेंट्स पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें और मेरी सुब कामनाई आपके साथ है आगा में एक्जाम आपकी बहुत अच्छी जाए तैयारी आपकी और भेतर हो सके थैंक्यू सो मच्छ